मैं रिंग्स यूज़ करके आज की डिज़ाइन बनाने वाली crochet की। तो ये आप देख सकते हैं, ये डिफरेंट टाइप की रिंग है। आप कोई भी टाइप की रिंग यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। तो ये सारे ऑप्शंस हैं आपके पास। सबसे पहले crochet से हमें thread को अटैच करना है crochet हुक से, और सिंगल ये चेन 1 सिंगल crochet से मैंने बेस लाइन बनाई है। तो सपोज़ ये thread अटैच किया है, चेन 1 बनाएंगे और फैब्रिक पे जाकर सिंगल crochet, चेन 1, फैब्रिक में सिंगल crochet. तो जैसे ही आपकी फाउंडेशन रो या बेस लाइन कंप्लीट हो जाती है तो चेन 3 बनाएंगे, 1 2 3, और इस तरह से टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमें मॉडिफाइड डबल crochet बनाना है सेम स्पेस में, फर्स्ट स्पेस में। तो 1 इसमें से लूप में से निकालते हैं, 2 लूप्स 2 लूप्स, तो ये दोनों इक्वल साइज़ के हो गए। अब हमें चेन 3 पिकॉट बनाना है, चेन 1 2 3। अब ये जो स्पेस है डबल crochet की, यहाँ पर जाके हमें इस तरह से सिंगल crochet बना देना है। तो इस तरह से हम ये डिज़ाइन को कंटिन्यू करेंगे। तो नेक्स्ट स्पेस में जाएंगे, डबल crochet बनाएंगे, modified double crochet, chain 3 1 2 3, same space में जाएंगे और सिंगल crochet. तो इस तरह से मैं ये डिज़ाइन को स्टार्ट कर रही हूँ। 5 to 7 time बनाएंगे ये। हर स्पेस में जाकर हमें डबल crochet बनाना है और चेन 3 पिकॉट बनाना है। ये 6 टाइम्स बनाया है, लास्ट टाइम 7 टाइम मैं डबल crochet बनाऊंगी नेक्स्ट स्पेस में। डबल crochet कंप्लीट होने के बाद अब मैं चेन 3 पिकॉट नहीं बनाऊंगी। 7th बनाने के बाद 1 2 3 4 5 6, 6 टाइम मैंने डबल crochet और चेन 3 पिकॉट बना दिया है। इसके बाद हमें चेन 1 बनाना है और नेक्स्ट स्पेस में डबल crochet बनाना है।
Double crochet बनाने के बाद चेन 2 बनाएंगे। चेन 2 बनाने के बाद एक रिंग अटैच करेंगे। इस तरह से ये रिंग ऐड किए और चेन 1 बना के रिंग को लॉक कर देंगे। अब चेन 5 बनाएंगे। इस तरह से होल्ड करेंगे इसे लॉक करने के बाद चेन 5 1 2 3 4 5 और रिंग में सिंगल Crochet. तो 6 टाइम्स मैं इस तरह से बनाऊंगी रिंग में chain 5 single crochet, 5 single crochet, chain 5 single crochet, chain 5 single crochet, 1 2 3 4 और 2 मोर टाइम्स बनाएंगे। 1 2 3 4 5 single crochet. इसके बाद हमें कंटिन्यूएशन में सेकेंड रिंग को अटैच करना है। सेकेंड रिंग में भी मैं सेम रिपीट करूंगी, chain 5 single crochet 6 times.
Chain 5 single crochet second ring में 5 टाइम्स बनाने के बाद कंटिन्यूशन में अब थर्ड रिंग ऐड करेंगे। थर्ड रिंग में भी सेम रिपीट करेंगे, chain 5 single crochet 6 times. 3 rings में कंप्लीट होने के बाद हमें सेम पैटर्न फॉलो करना है। तो ये देख सकते हैं कि ये जो डबल Crochet था लास्ट, इसमें हमने चेन 2 बनाए थे और ये रिंग्स बनाना अटैच करना स्टार्ट किए थे। तो ये थर्ड अटैच करने के बाद हमें चेन 2 बनाना है और ये सेम स्पेस में ये जाएंगे जहाँ पर ये अटैच है, यहाँ पर इसे अटैच करना है हमें सिंगल Crochet बनाते हुए। मैं यहाँ पर ही अटैच करूँगी इसे इस तरह से। तो ये हमारा फ्लावर रिंग के साथ में इस तरह से दिखाई देगा और ये अटैच हो गया है। अब हमें कंटिन्यू करना है डिज़ाइन को। चेन 1 बनाएंगे और मॉडिफाइड डबल Crochet बनाना है हमें और सेम रिपीट करना है नेक्स्ट स्पेस में जाके।
Chain 3, single crochet. Next space में सेम रिपीट करेंगे जिस तरह से हमने स्टार्टिंग में रिपीट किया था। 6 टाइम्स हमने डबल Crochet और चेन 3 पिकॉट्स बनाए थे, तो वैसे ही रिपीट करेंगे। अब सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए ये डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे।